हे गाइस वेलकम बैक और आज हम बात कर रहे हैं एथर एनरजी के और इसी के उपर अपडेट आया तो मैंने सोचा फटा फटा आपको बता देता है तो अगर आप एथर के डायाट फैन है या एथर की जो एग्जिस्टिंग गाड़ी है उसका सोच रहे है लेने का तो फिर ब काड़ी के उपर कुछ-कुछ अपडेट कर रहे है साथ मैं तरुण महताजी टूटर पर कुछ-कुछ ट्यूट कर रहे है जिसमें से एक फैमिली ओरिनेटेड स्कूटर होने वाली है सेकेंडली 450 की सीरीज 2 आने वाले सीरीज 2 मतलब सीरीज 1 अल्रेड़ी वह सेल कर रहे है तो ऐसे में सीरीज 2 में एक ऐसी तगड़ी काड़ी आ रही है 450 सीरीज में जो की एक्च्वल में थुड़ी ज्यादा वेलुबल होगी बट वो वेलुबल वर्थिट होगी कमपनी खुद बोल रहे है रीसेंटल एक टीजर आया और उसमें उन्होंने फाइनली रिवील क्या है कि 450 सीरीज जो सीरीज 2 आने वाली है उसमें जो स्कूटर आएगी उसका नाम क्या होने वाला है फाइनली इस चीज़ को रिवील कर दिया और कब यह लाँच होगी वो भी बता रहे है यह जो स्कूटर आ रही है एथर के तरब से उसका नाम होगा एथर 450 एपेक्स भाई क 450 में जो देखा उससे भी best in class features वो एड कर रहे है इस गाड़ी में performance खतरनाक है और थोड़ी सी lighter होने वाली है और यहाँ पर जो बैटरी है वो भी थोड़ा सा बैटर किया जागा जिससे range जादा मिल पाए लेकिन the thing is that कि इस गाड़ी को launch कब किया जागा सबसे बड़ा जो स तो यह add कर रहे हाला कि price भी जादा होने वाली है साथ में जो इलेक्टर स्कूटर की बात की जारी काफी समय से that is family oriented electric scooter जो actual में TVS IQ को टकर देगी उस level की गाड़ी बना रहे है उसमें जो power figure वो less होने वाला है secondly जो battery है उसमें changes किये जाने वाले है और motor में भी changes किये जाने वा degradation नहीं है सिर्फ battery में degradation है and TFT screen में और digital representation में difference देखने मलता है actual में motor में कोई भी कटोती नहीं की गई है लेकिन ether की जो family oriented गाड़ी आने वाले है उसमें actual में जो motor उसमें कटोती की जाएगी probably BLDC हो सकता है क्योंकि आदी से ज्यादे industry BLDC पे आ चुकी है जो उनकी top of the line है में ether की समय देखेंगे तो mid drive motor होने के कारण वर्ष यहाँ पे सारे के सारी गाड़ी हो के जो price है वो काफी जादा हो जाते है तो company को शायद इस चीज़ का एहसास हो गया कि देखो अगर हमको sale करना है जादा number तो हमें एक budget economical गाड़ी लानी पड़ेगी as per उनके हिसाब से ज कि finally इसका teaser आ चुका है ether 450 apex का हाला कि इसमें गाड़ी शोकेज नहीं बट camouflage में थोड़ा बहुत देखने हो मिल रहा है और इसका जो series 2 में company के CEO ने एक हो चीज कहा था कि transparent panel वाला भी एक variant होने वाला है probably जो apex हो रहा है इसके साथ एक और model वो launch कर सकते है जिस में transparent panel देखने हो अपडेट था वीडियो चुले तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरू कर देना मिलते एक लिए वीडियो में बाबाई